नमस्कार, VKBNews के इस खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मुंबई मनपा के मौजूदा सदन की अवधि 7 मार्च को खत्म हो जाएगी। इसे देखते हुए राज्य मंत्रिमंडल ने मुंबई में प्रशासक नियुक्त करने के लिए मुंबई मनपा अधिनियम 1888 में संशोधन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। तो शिवसेना सांसद संजय राउत की ओर से लगाए गए आरोपों पर विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि राउत विक्टिम कार्ड खेलने का प्रयास कर रहे हैं। वहीं भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने दावा किया है कि महाराष्ट्र में 10 मार्च के बाद सत्ता परिवर्तन होगा। इसी बीच वंचित बहुजन आघाड़ी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी को समर्थन देने का फैसला किया है। वीबीए के अध्यक्ष प्रकाश आंबेडकर ने ये घोषणा की है। उधर शिवसेना सांसद संजय राउत और उनकी पत्नी वर्षा राउत फिर से चर्चा में हैं। दरअसल कुछ दिन पहले उनके करीबी प्रवीण राउत को प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया था, इसलिए अटकलें तेज है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
राज्य मंत्रिमंडल ने मुंबई में प्रशासक नियुक्त करने के लिए मुंबई मनपा अधिनियम 1888 में संशोधन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। मुंबई मनपा के मौजूदा सदन की अवधि 7 मार्च को खत्म हो जाएगी। राज्य चुनाव आयोग ने मुंबई मनपा का कार्यकाल खत्म होने के बाद प्रशासक नियुक्त करने की सिफारिश की थी। इसको लेकर राज्य मंत्रिमंडल ने प्रशासक नियुक्त करने के लिए अधिनियम में संशोधन करने का फैसला लिया है। प्रशासक की नियुक्ति मुंबई मनपा के आगामी चुनाव पूरे होने के बाद आम सभा की पहली बैठक के दिन तक लागू रहेगी। राज्य के अल्पसंख्यक विकास मंत्री नवाब मलिक ने कहा कि मुंबई मनपा को छोड़कर शेष सभी मनपा और नगर निकायों के कानून में प्रशासक नियुक्त करने का प्रावधान है, लेकिन मुंबई मनपा अधिनियम में प्रशासक नियुक्त करने का प्रावधान नहीं है। इसीलिए मंत्रिमंडल ने अधिनियम में संशोधन करने का फैसला लिया है। मलिक ने कहा कि राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी की मंजूरी के बाद प्रशासक नियुक्त करने के लिए अध्यादेश जारी किया जाएगा। मुंबई मनपा की तरह मुंबई, ठाणे, नागपुर, अकोला, अमरावती, नासिक, पुणे, सोलापुर, पिंपरी चिंचवड़ मनपा का कार्यकाल भी मार्च 2022 में समाप्त हो रहा है। इसलिए बगैर ओबीसी आरक्षण का फैसला हुए यहाँ भी चुनाव होने की संभावना नहीं है। इसलिए इन महानगर पालिकाओं के लिए भी प्रशासक नियुक्त हो सकता है। शिवसेना सांसद संजय राउत की ओर से लगाए गए आरोपों पर भाजपा ने जोरदार पलटवार किया है। विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि राउत विक्टिम कार्ड खेलने का प्रयास कर रहे हैं। यदि राउत के पास कोई तथ्य है तो वह अदालत में पेश कर सकते हैं। राउत के हम आपके घर में घुसेंगे तो आप नागपुर नहीं जा पाएंगे वाले बयान पर फडणवीस ने कहा कि शेर कभी गिदड़ों की धमकियों से नहीं डरा करते।
फडणवीस ने कहा कि राज्य में भाजपा कोई नया राजनीतिक समीकरण नहीं बना रही है। भाजपा प्रखर विपक्ष की भूमिका निभाएगी। भाजपा राज्य में अपने बहुमत पर सरकार बनाएगी। फडणवीस ने कहा कि राउत शिवसेना के मुखपत्र सामना के कार्यकारी संपादक है। संपादक को मालूम होता है कि दिन भर सुर्खियों में बने रहने के लिए खबर की हेडलाइन क्या देनी चाहिए। उसी हिसाब से राउत बयान देते रहते हैं। राउत का बयान सुनकर हमारा मनोरंजन हुआ है। इससे ज्यादा उनके बयान पर कुछ नहीं कहा जा सकता। वह हर दिन सुबह नौ बजे मीडिया के जरिए मनोरंजन करते हैं, इसलिए हम उनके बयानों को ज्यादा तवज्जो नहीं देंगे। वहीं भाजपा नेता किरीट सोमैया ने कहा कि मुंबई में कोविड केयर सेंटर में हुए घोटाले की जांच सीबीआई से होनी चाहिए। राउत द्वारा सोमैया को बेवड़ा कहने पर भाजपा नेता ने कहा कि मैंने कभी बीड़ी, बियर और अंडे का सेवन नहीं किया है। मुझे केवल ठाकरे सरकार के ठोकशाही को ठोकने का नशा है। केंद्रीय जांच एजेंसियों की कार्रवाई को लेकर महाविकास आघाड़ी और विपक्ष के बीच जारी बयानबाजी के बीच प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने बड़ा बयान दिया है। पाटिल ने दावा किया है कि महाराष्ट्र में 10 मार्च के बाद सत्ता परिवर्तन होगा। पाटिल ने कहा कि 10 मार्च को उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का परिणाम घोषित होगा। इसके बाद महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन होगा। पुणे में भाजपा कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए पाटिल ने ये बात कही। बाद में मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि मुझसे पार्टी के कार्यकर्ता शिकायत कर रहे थे कि सत्ताधारियों की ओर से काफी परेशान किया जा रहा है, इसलिए मैंने कार्यकर्ताओं पर होने वाले अन्याय के संदर्भ में कहा कि आप लोग चिंता मत करिए, राज्य में 10 मार्च के बाद सत्ता परिवर्तन होगा। वहीं शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि केंद्र सरकार महाराष्ट्र में मध्यावधि चुनाव कराने की फिराक में है। इसको लेकर राज्य में गुपचुप तरीके से तैयारियां भी शुरू है। हालांकि राउत ने दावा किया है कि महाराष्ट्र की महाविकास आघाड़ी सरकार को गिराने के बीजेपी के तमाम प्रयास विफल होंगे। राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ही बने रहेंगे। बता दें कि जब से महाविकास आघाड़ी सरकार बनी है तब से ही ये आरोप विपक्षी दल बीजेपी पर लगाया जाता रहा है कि वह राज्य सरकार को गिराने की कोशिश में लगी हुई है। वंचित बहुजन आघाड़ी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी को समर्थन देने का फैसला किया है। वीबीए के अध्यक्ष प्रकाश आंबेडकर ने सपा को समर्थन देने की घोषणा की है। आंबेडकर ने दावा किया है कि यदि साल 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा लगातार तीसरी बार सत्ता में लौटेगी तो संविधान बदलने वाली राजनीति की शुरुआत हो जाएगी। इसलिए वीबीए ने भाजपा को रोकने के लिए सपा को समर्थन देने का फैसला लिया गया है। उत्तर प्रदेश की मौजूदा राजनीतिक परिस्थिति में बहुजन समाज पार्टी और चंद्रशेखर आजाद के दल आजाद समाज पार्टी की स्थिति काफी दयनीय है। ये दोनों दल सत्ताधारी भाजपा को टक्कर नहीं दे सकते हैं। विधानसभा चुनाव में सपा और सत्तारूढ़ भाजपा के बीच सीधी लड़ाई है। इसलिए उत्तर प्रदेश में आंबेडकरवादी जनता बसपा और आजाद समाज पार्टी के बजाय सपा का विचार कर रहे हैं। आंबेडकर ने कहा कि भाजपा और आरएसएस की राजनीति का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है, इसलिए उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव काफी अहम है। केंद्र सरकार में सत्ताधारी भाजपा केंद्रीय जांच एजेंसियों के जरिए दमन की राजनीति कर रही है। एक सवाल के जवाब में आंबेडकर ने कहा है कि वीबीए मुंबई मनपा चुनाव गंभीरता से लड़ेगी। मुंबई मनपा चुनाव में गठबंधन के लिए भाजपा को छोड़कर वीबीए के दरवाजे सभी दलों के लिए खुले हैं।
शिवसेना के सांसद संजय राउत और उनकी पत्नी वर्षा राउत फिर से चर्चा में हैं। दरअसल कुछ दिन पहले उनके करीबी प्रवीण राउत को प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया था। साल 2010 में प्रवीण राउत की पत्नी माधुरी ने संजय राउत की पत्नी को बिना ब्याज के 55 लाख रुपए का कर्ज दिया था। उन्होंने इस पैसे का इस्तेमाल कर मुंबई के दादर इलाके में एक फ्लैट खरीदा था। हालांकि मामले को तूल पकड़ता देख संजय राउत की पत्नी ने ये कहा था कि उन्होंने माधुरी राउत से लिए गए पैसों को वापस कर दिया है। एचडीआईएल में 1034 करोड़ रुपए का घोटाला सामने आने के बाद प्रवीण राउत की गिरफ्तारी की गई। उनकी पत्नी के खाते से संजय राउत की पत्नी के खाते में पैसे ट्रांसफर किए गए हैं। ईडी को इसका सुराग मिला है और इसी आधार पर प्रवर्तन निदेशालय ने ये कार्रवाई की है। बता दें कि भांडुप के एक स्कूल में शिक्षिका की नौकरी करने वाली वर्षा राउत की शादी संजय राउत के साथ साल उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। वर्षा राउत का राजनीति से तो कोई लेना देना नहीं है, हालांकि वह फिल्म निर्माण के कार्य से जुड़ी हुई है और उनकी हालिया फिल्म ठाकरे थी। विदिता और पूर्वांशी नाम की दो बेटियों के माता-पिता है संजय और वर्षा राउत। भांडुप की फ्रेंड्स कॉलोनी में स्थित बंगले में राउत परिवार रहता है। संजय राउत द्वारा चुनावी एफिडेविट में बताई गई जानकारियों के अनुसार वर्षा राउत तीन कंपनियों में पार्टनर है।
राहत भरी खबर है, केंद्रीय रिजर्व बैंक ने रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है और इसे चार फीसदी पर बरकरार रखा है। साथ ही आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट को भी तीन दशमलव पैंतीस फीसदी पर बरकरार रखा है। इससे किस्तों की राशि में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वहीं राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि देश गृह युद्ध की ओर बढ़ रहा है। मोदी सरकार में देश में अगर सिविल वॉर होगा तो इसके जिम्मेदार वही लोग होंगे। इसी बीच केंद्रीय कर्मचारियों के लिए भी बड़ी खुशखबर है। एक रिपोर्ट में उम्मीद जताई गई है कि नए वित्तीय साल से पहले केंद्रीय कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर का फैसला हो सकता है। उधर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने कहा है कि हिंदुओं का सामर्थ्य ऐसा है कि उनके आगे कोई टिक नहीं सकता, पर हिंदू समुदाय किसी के खिलाफ भी नहीं है। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक संदेश में कहा है कि अगर मतदाताओं ने इस बार गलती की तो यूपी को कश्मीर, केरल और बंगाल बनते देर नहीं लगेगी। इस बयान पर बवाल मच गया है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
भारतीय रिजर्व बैंक ने गुरुवार को अपनी द्विमासिक मौद्रिक नीति के फैसलों की घोषणा की है। केंद्रीय बैंक ने रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है और इसे चार फीसदी पर बरकरार रखा है। इसके साथ ही आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट को भी तीन दशमलव पैंतीस फीसदी पर बरकरार रखा है। केंद्रीय बैंक की बजट के बाद ये पहली और इस वित्त वर्ष की आखिरी द्विमासिक मौद्रिक नीति है। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा है कि हमने इकोनॉमिक एक्टिविटी में व्यवधान को कम करने के लिए उपाय किए हैं। सीपीआई महंगाई ज्यादा रही, लेकिन ये उम्मीद के मुताबिक रही। कोर महंगाई भी ज्यादा है और हेडलाइन महंगाई के वित्त वर्ष 2022 की चौथी तिमाही में चरम पर पहुंचने की आशंका है। माना जा रहा था कि महंगाई को लेकर बढ़ती चिंताओं के बीच आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति नीतिगत दरों को यथावत रख सकती है। केंद्रीय बैंक की छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति की बैठक मंगलवार को शुरू हुई थी और आज आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने इसमें लिए गए फैसलों की जानकारी दी।
ये बैठक 7 से 9 फरवरी तक होनी थी, लेकिन महान गायिका लता मंगेशकर के निधन के कारण महाराष्ट्र सरकार ने 7 फरवरी को सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की थी। इसके बाद आरबीआई ने बैठक एक दिन आगे खिसका दी थी। राष्ट्रीय जनता दल की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में हिस्सा लेने पटना पहुंचे लालू प्रसाद यादव ने कहा कि देश गृह युद्ध की ओर बढ़ रहा है। मोदी सरकार में देश में अगर सिविल वॉर होगा तो इसके जिम्मेवार यही लोग होंगे। लालू यादव ने बीजेपी पर आरोप लगाया है कि ये लोग केवल यूपी चुनाव को लेकर नहीं, बल्कि आए दिन मुजफ्फरनगर तो कभी कैराना जैसी गंदी बातें रोज बोल रहे हैं। देश में इतनी गरीबी है, बेरोजगारी है, अन्य परेशानियां हैं, लेकिन उसकी एक दिन भी चर्चा नहीं हो रही है। प्रधानमंत्री का भाषण हो चाहे किसी और नेता का, सभी में अयोध्या, वाराणसी, मथुरा जैसी बातें होती हैं। इन लोगों को चस्का लग गया है कि इन्हें इन्हीं सब शब्दों से वोट मिलेगा। लालू यादव का ये बयान ऐसे समय में आया है जब उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में पहले चरण की वोटिंग है और वहीं पिछले दो दिनों से हिजाब का मुद्दा गरमाया हुआ है। पहली नजर में तो इन तीन घटनाक्रम का कोई तारतम्य नहीं दिखता है, लेकिन अगर थोड़ा वक्त लेकर इनकी कड़ियों को जोड़कर देखा जाए तो राजनीति के काफी कुछ संकेत को समझा जा सकता है। दरअसल लालू यादव ने इस लाइन के जरिए मैसेज देने की कोशिश की है कि वोटर स्मार्ट है और वह देश दुनिया में होने वाले राजनीतिक घटनाक्रम को खूब समझता है। हिजाब या अन्य किसी संवेदनशील मुद्दों को हवा देने से अगर अल्पसंख्यक वोटों का बिखराव और बहुसंख्यक का ध्रुवीकरण होता है तो राजनीतिक लाभ और नुकसान तय है। केंद्रीय कर्मचारियों की लंबे समय से मांग है कि उनके फिटमेंट फैक्टर को दो दशमलव सत्तावन फीसदी से बढ़ाकर तीन दशमलव अड़सठ फीसदी कर दिया जाए। एक रिपोर्ट में उम्मीद जताई गई है कि नए वित्तीय साल से पहले केंद्रीय कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर का फैसला हो सकता है। इसके बाद कर्मचारियों की न्यूनतम सैलरी में भी जबरदस्त इजाफा होगा। आखिरी बार साल 2016 में फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाया गया था। इसी साल सातवां वेतन आयोग भी लागू हुआ था। उस समय कर्मचारियों की न्यूनतम सैलरी छह हजार रुपए से सीधे अठारह हजार रुपए हो गई थी। बता दें कि फिटमेंट फैक्टर केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों के लिए बेसिक वेतन तय करता है। इस बार अगर फिटमेंट फैक्टर में संभावित बढ़ोतरी होती है तो न्यूनतम बेसिक पे अठारह हजार रुपए से बढ़कर छब्बीस हजार रुपए हो जाएगा। यानी सरकारी कर्मचारियों को बेसिक वेतन में सीधे आठ हजार रुपए की बढ़ोतरी हो जाएगी। सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के अनुसार केंद्रीय कर्मचारियों का वेतन भत्तों के अलावा उनके बेसिक सैलरी और फिटमेंट फैक्टर द्वारा किया जाता है, यानी इसमें बढ़ोतरी का निर्णय लिया जाता है तो कर्मचारियों को डबल लाभ मिलेगा। इसके जैसी संभावनाएं जताई जा रही है। उसके अनुसार केंद्र सरकार की ओर से कर्मचारियों को दिए जाने वाले महंगाई भत्ते में भी इजाफा हो सकता है। माना जा रहा है कि महंगाई भत्ता इकतीस से बढ़कर चौंतीस फीसदी हो सकता है।
आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने कहा है कि हिंदुओं की सामर्थ्य ऐसी है कि उसके आगे कोई टिक नहीं सकता है। साथ ही उन्होंने कहा कि हिंदू समुदाय किसी के खिलाफ भी नहीं है। ग्यारहवीं सदी के संत रामानुजाचार्य के सहस्त्राब्दी जयंती समारोह को संबोधित करते हुए संघ प्रमुख ने हैदराबाद में कहा कि देश में प्राथमिकता हिंदू हित यानी राष्ट्रीय हित होना चाहिए। अन्य हित जैसे भाषा और जाति आदि गौण है। हम ऐसी किसी बात में शामिल नहीं होंगे जो देश में अंदरूनी संघर्ष भड़काए। हम सम्मान के साथ रहेंगे। हमें खत्म करने के खूब प्रयास किए गए, लेकिन विफल रहे। यदि हम खत्म हो पाते तो बीते हजार साल में ऐसा हो चुका होता, लेकिन पाँच हजार साल पुराना हमारा सनातन धर्म अक्षुण्ण है। संघ प्रमुख ने कहा कि सामर्थ्य हमारे पास ऐसी है कि हमारे सामने खड़े रहने की ताकत किसी की नहीं है। हिंदू समुदाय किसी का विरोधी भी नहीं है। हम सदियों से कायम है और फलते फूलते रहे हैं, पर जिन्होंने हिंदुओं को खत्म करने का प्रयास किया वो आज पूरी दुनिया में आपस में लड़ रहे हैं, पर भारत का सनातन धर्म जिंदा है। इतने अत्याचारों के बावजूद हमारे पास मातृभूमि है, हमारे पास बहुत संसाधन है, तो हम क्यों डरते हैं? क्योंकि हम खुद को भूल जाते हैं। स्पष्ट कमजोरी का कारण यह है कि हम जीवन के प्रति अपने समग्र दृष्टिकोण को भूल गए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के एक वीडियो संदेश पर बवाल शुरू हो गया है। योगी ने इस संदेश में कहा है कि अगर मतदाताओं ने गलती की तो यूपी को कश्मीर, केरल और बंगाल बनते देर नहीं लगेगी। दरअसल उत्तर प्रदेश चुनाव 2022 के गुरुवार को पहले चरण के मतदान के मौके पर योगी ने वीडियो संदेश जारी कर राज्य के मतदाताओं को आगाह किया है। उन्होंने मतदाताओं से कहा है कि यदि गलती की तो कश्मीर, केरल और बंगाल बन जाएगा यूपी। करीब छह मिनट के वीडियो संदेश में योगी ने कहा कि जिन दंगाई और आतताइयों पर अंकुश लगा है वो सब अब मचल रहे हैं। आतंकी बार बार धमका रहे हैं कि जरा सरकार आने दीजिए, सावधान रहिए, आप चूके तो पाँच साल की मेहनत पर पानी फिर जाएगा। इस बार उत्तर प्रदेश को कश्मीर, बंगाल और केरल बनते देर नहीं लगेगी। आपका वोट मेरे पाँच वर्ष की तपस्या पर आपका आशीर्वाद तो है ही। यह भी ध्यान रहे कि ये वोट आने वाले वर्षों में आपके भयमुक्त जीवन की गारंटी भी बनेगा। योगी के वीडियो संदेश पर जयंत ने जवाबी ट्वीट करते हुए लिखा है कि उत्तर प्रदेश के मुकाबले जम्मू कश्मीर का प्रति व्यक्ति आय दुगने के करीब है, बंगाल का तीन गुना और केरल सात गुना है। योगी लोगों को बरगला रहे हैं, इसलिए झांसे में नहीं आए और अपने एक वोट की कीमत समझे। यह राज्य के विकास में अहम रोल अदा कर सकता है।
यूक्रेन के साथ तनाव के बीच रूस बेलारूस में अगले 10 दिनों तक जोरदार युद्धाभ्यास शुरू करने जा रहा है। बेलारूस में यह अभ्यास यूक्रेन की सीमा के बेहद पास होने जा रहा है। तो ब्रिटिश वैज्ञानिकों ने सूरज की तकनीक पर परमाणु संलयन को अंजाम देने वाले एक रिएक्टर को बनाने में सफलता हासिल कर ली है, जिससे अपार ऊर्जा निकलती है। वहीं पाकिस्तान में तीन बेटियों की मां बेटा पाने की लालच में झाड़ फूंक करने वाले कथित पीर के पास पहुंच गई। इस पीर ने महिला के सिर में दो इंच मोटा खील ठोक दिया। महिला अब अस्पताल में है।
उधर पाकिस्तान ने कर्नाटक में जारी हिजाब विवाद को लेकर आपत्ति जताई है। उसने इस्लामाबाद में भारतीय चार्ज डी अफेयर्स को तलब किया है और भारत में मुस्लिम छात्राओं को हिजाब पहनने पर पाबंदी लगाने को लेकर सरकार की गंभीर चिंता और निंदनीय कृत्य की निंदा से अवगत कराया है। इस बीच हमलावरों ने आज तड़के लीबिया के प्रधानमंत्री अब्दुल हमीद दबीबा की कार पर फायरिंग की, लेकिन वे हमले में बाल बाल बच गए। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
यूक्रेन के साथ जंग जैसे माहौल के बीच रूस बेलारूस में अगले दस दिनों तक जोरदार युद्धाभ्यास शुरू करने जा रहा है। बेलारूस में यह अभ्यास यूक्रेन की सीमा के बेहद पास होने जा रहा है। सुरक्षा विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि रूस और बेलारूस इस अभ्यास के जरिए यूक्रेन और पश्चिमी देशों को यह संदेश देना चाहते हैं कि वे युद्ध को लेकर कितना गंभीर है। इस अभ्यास में रूस के तीस हजार सैनिक S four hundred air defence system और बारह सुखोई पैंतीस फाइटर जेट तैनात किए गए हैं। रूस ने इस महाअभ्यास के लिए मध्य जनवरी महीने में ही अपने सैनिकों को बेलारूस में भेजना शुरू कर दिया था। इस अभ्यास के महत्व का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि नाटो के मुताबिक शीत युद्ध के बाद पहली बार इतने बड़े पैमाने पर सैनिक और हथियार रूस ने तैनात किए हैं। रूस ने यह तैनाती ऐसे समय पर की है जब उसने एक लाख से ज़्यादा सैनिक यूक्रेन की सीमा पर तैनात कर रखे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक रूस और बेलारूस के बीच इस युद्धाभ्यास का सक्रिय चरण आज गुरुवार से शुरू होने जा रहा है। दोनों देश यह अभ्यास ऐसे समय पर कर रहे हैं जब यूक्रेन को लेकर पश्चिमी देशों के साथ रूस का विवाद अपने चरम पर है। इस तनाव को कम करने के लिए पश्चिमी देशों के नेता लगातार प्रयास कर रहे हैं। ब्रिटिश वैज्ञानिकों ने सूरज की तकनीक पर परमाणु संलयन को अंजाम देने वाले एक रिएक्टर को बनाने में सफलता हासिल कर ली है, जिससे अपार ऊर्जा निकलती है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पास किए गए प्रयोग के दौरान उनसठ मेगाजूल ऊर्जा इस रिएक्टर से निकली, जो दुनिया में अपने आप में रिकॉर्ड है। इतनी मात्रा में ऊर्जा पैदा करने के लिए 14 किलो टीएनटी का इस्तेमाल करना पड़ता है। इस शानदार प्रोजेक्ट को जॉइंट यूरोपियन टोरुस ने कुलाम में अंजाम दिया है। वैज्ञानिकों की इस उपलब्धि को मील का पत्थर करार दिया जा रहा है। इस तकनीक की मदद से सितारों की ऊर्जा का दोहन किया जा सकेगा और धरती पर सस्ती और साफ ऊर्जा मिलने का रास्ता साफ होगा। प्रयोगशाला ने उनसठ मेगाजूल ऊर्जा पैदा करके साल उन्नीस सौ सत्तानवे में बनाया गया अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ब्रिटेन के परमाणु ऊर्जा प्राधिकरण ने कहा कि 21 दिसंबर को आए परिणाम विश्व भर में परमाणु संलयन की तकनीक पर आधारित ऊर्जा के सुरक्षित और सतत आपूर्ति की क्षमता का प्रदर्शन है। भविष्य में इससे मानवता को भरपूर सुरक्षित और साफ ऊर्जा स्रोत मिलेगा, जिससे जलवायु परिवर्तन की समस्या से निजात मिल सकेगा। परमाणु संलयन पर केंद्रित ब्रिटिश प्रयोगशाला में यह सफलता वर्षों के प्रयोग के बाद मिली है। इस प्रयोगशाला में डोनट के आकार की मशीन लगाई गई है, जिसे टोकामैक नाम दिया गया है।
अंधविश्वास और अंधश्रद्धा का अजीबोगरीब मामला सामने आया है। पाकिस्तान में तीन बेटियों की मां जब फिर से गर्भवती हुई तो पति ने उसे धमकी दी कि अगर इस बार बेटा नहीं पैदा हुआ तो वह तलाक दे देगा। महिला दहशत में आ गई और किसी से जानकारी मिलने के बाद बेटा पाने की लालच में झाड़ फूंक करने वाले कथित पीर के पास पहुंच गई। इस पीर ने महिला के सिर में दो इंच मोटा कील ठोक दिया और दावा किया कि कील इस बात की गारंटी देगा कि अब के बार बेटा ही पैदा होगा। महिला अब अस्पताल में भर्ती है और उसकी जान पर बनाई है। अस्पताल में भी महिला ने पहले दावा किया कि उसने खुद ही अपने सिर पर कील ठोक ली है, लेकिन बाद में उसने बताया कि कथित पीर ने बेटा पैदा करने की गारंटी देने के लिए यह कील उसके सिर में ठोकी है। एक्सरे से पता चला कि यह कील महिला के सिर में आगे की ओर तो घुसी है, लेकिन दिमाग को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया है। पेशावर की पुलिस ने बताया कि आरोपी पीर की पहचान हो गई है, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पुलिस प्रमुख ने कहा कि हमने सीसीटीवी फुटेज ले लिया है और जल्द ही महिला से इस बारे में पूरी बात की जाएगी। पुलिस ने बताया कि महिला का नाम बाजगुल है। डॉक्टरों ने ऑपरेशन करके इस कील को महिला के सिर से सफलतापूर्वक निकाल दिया गया है। फिलहाल वह खतरे के बाहर है और डॉक्टरों की निगरानी में उसका उपचार चल रहा है। पाकिस्तान ने कर्नाटक में जारी हिजाब विवाद को लेकर इस्लामाबाद में भारतीय चार्ज डी अफेयर्स को तलब किया और भारत में मुस्लिम छात्राओं को हिजाब पहनने पर पाबंदी लगाने को लेकर सरकार की गंभीर चिंता और निंदनीय कृत्य की निंदा से अवगत कराया। विदेश विभाग के प्रवक्ता ने कहा कि चार्ज डी अफेयर्स से भारत सरकार को यह बताने के लिए कहा गया कि कर्नाटक में आरएसएस बीजेपी की ओर से हिजाब विरोधी अभियान पर पाकिस्तान चिंतित है, जो अमानवीय कारण की दिशा में बहिष्करणवादी और बहुसंख्यकवादी एजेंडे का हिस्सा है। इससे पहले पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने भी हिजाब विवाद पर भारत को घेरने की कोशिश की। कुरैशी ने एक ट्वीट में कहा कि मुस्लिम लड़कियों को शिक्षा से दूर रखना मौलिक मानवाधिकारों का घोर उल्लंघन है। मोदी सरकार के भारत में जो हो रहा है वह भयानक है। भारतीय समाज अस्थिर नेतृत्व में बहुत तेजी से पतन की ओर जा रहा है। हिजाब पहनना अन्य कपड़ों की तरह ही निजी पसंद का मामला है। वहीं असदुद्दीन ओवैसी ने पाकिस्तान को आईना दिखाते हुए कहा कि वह हमारे घर के मामले में दखल न दे। अपने अंदाज में एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने पाकिस्तान को नसीहत दी कि तुम्हारे पास बलूचियों की समस्या है, न जाने क्या क्या झगड़े हैं, आप यहाँ अपनी टांग या नाक न अड़ाओ वरना जख्मी हो जाओगे। मलाला पर हमला तुम्हारे ही पाकिस्तान में हुआ था। हमलावरों ने आज तड़के लीबिया के प्रधानमंत्री अब्दुल हमीद दाबीबा की कार पर फायरिंग की, लेकिन वे हमले में बाल बाल बच गए। हमला ऐसे समय पर हुआ जब सरकार के नियंत्रण पर तीव्र गुटीय तकरार जारी है। सरकार से जुड़े एक करीबी सूत्र ने कहा कि फायरिंग उस वक्त हुई जब प्रधानमंत्री अब्दुल हमीद दाबीबा घर लौट रहे थे। घटना की जांच के आदेश दिए गए हैं। गौरतलब है कि सशस्त्र बलों ने हाल के हफ्तों में राजधानी में अधिक हथियार और सैन्य उपकरण जुटाए हैं, जिससे आशंका है कि राजनीतिक संकट लड़ाई तेज हो सकती है।
फरवरी 2011 में पड़ोसी देश ट्यूनिशिया में क्रांति से प्रेरित लीबिया के लोग तानाशाह मुअम्मर गद्दाफी के खिलाफ उठ खड़े हुए, जो उन्नीस सौ उनहत्तर के विद्रोह का नेतृत्व करने के बाद सत्ता में आए थे। संयुक्त राष्ट्र ने मार्च में नागरिकों को तानाशाही से बचाने के लिए एक सैन्य अभियान को मंजूरी दी थी। नाटो ने लीबिया की तानाशाही ताकतों को कमजोरी करते हुए गद्दाफी की सेना पर हमले शुरू किए थे। इसी के बाद से ही लीबिया में शांति और स्थिरता नहीं है। दाबिबा को मार्च में संयुक्त राष्ट्र समर्थित राष्ट्रीय एकता सरकार के प्रमुख के रूप में स्थापित किया गया था, जिसका उद्देश्य देश के विभाजित संस्थानों को एकजुट करना और शांति प्रक्रिया के हिस्से के रूप में दिसंबर में होने वाले चुनाव की निगरानी करना था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।